मैं उसको बुरा नहीं बोल रहा हूँ लेकि किसी गलती एक ने की है तो उसकी सजा हर आदमी को क्यों दी जा रही है आप मुह हमें कमजोर समझते हैं देखिए हम अहिंसाबादी है देख अजाद हुआ था शुरुआत हमारे बलिया के धर्ती से हुई थी तो हम जब अंग्रेज को भागाना जानते हैं न तो हमारे बीरो की धर्ती है चाहे उत्तर परदेश हो या बिहार हो तो मैं चाहता हूँ कि प्लेज आप सब सुधर जाईए अभी भी देखिए हमारे मन में सम्मान ही आपके लिए आप बोल रहा हूँ तो प्लेज मैं कह रहा हूँ कि इनसान इनसान होता है गलती कोई एक करता है न आप उसको जो सजादे देना चाहते हैं हम उसके साथ हैं उस बच्ची के साथ हैं उस गुजराद की उस बेटी के साथ हैं हमारी भी बेटी हैं हमारी भी बेहने हैं कोई भी गलती करता है हो चाहे मैं क्यों ना हूँ किसी की भी बेटी बेहन के साथ छड़खानी करना या गलत बहवार करना या अच्छी बात नहीं है लेकि इसका मतलब यह नहीं कि पूरे दुनिया गलत है पुरा उपी बिहार गलत है कोई एक ही गलती किया है न वो किसी से पूछ के तो नहीं किया है उपी बिहार के सलाह से तो नहीं किया है उसों काम करने उस बेटी के लिए हमारे मन में संबान है कि शोर ना करे कि किसी के घर के बेटी के साथ ऐसे हो लेकि इसका मतलब यह नहीं कि हर यूपी बिहार के इंसान गलत है हर आदमी गलत है मैं हाथ जोड़के प्रातना कर रहा हूँ रिक्वेस्ट कर रहा हूँ आप कि प्लेज आप उपी विहर के लोगों पे इतना त्याशार मत करिए यह आठ दिन से चल रहा है हमारे भाई किसी ने बोला हाँ मैं देख रहा हूँ लेकि आज कुछ ज़्यादा ही हद हो गया है आज मैंने टीवी मैं सुन रहा था सुन रहा था लेकि मैंने आज मैं अपने आपीस पहुचा तो मैंने टीवी देखी तो पुरा स्रिफ हमारे लोगों को स्रिफ पेडित किया जा रहा है मारा जा रहा है आज तो 12-14 लोगे को मार दिया है लोग ने अब भैंकर सर फार दिया है हम बड़ी सलिंता के लोग हैं गुजरात वाले भाई लोग बहुत सलिंता है इस मन में बहुत दया है हम पत्थर को विश्वास से पूझ लेते हैं हमें लड़ाई जगड़े नहीं आते हम एक सलिंता की जिन्दगी जीना चाहते हैं जब आप लोग तकलीफ में होते हैं न तो वो तकलीफ देखी नहीं जाती क्योंकि मैं भी गरीब का बच्छा हूँ और मैं भी बहुत मेहनत किया हूँ बस मैं यह चाहता हूँ कि आप लोग प्लेज एक होकर और मैं गुजरात वासियों से भी में रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि देखी मैं हम लोग एक मेहनत करने वाले लोग है सलिंता के जिंदगी जीना चाहते है मैं चाहता हो कि सब लोग एक होके और यूपी बिहार के मदद के लिए जोड़ना है हम सब को क्योंकि हमारी जीवन और हमारी सलिंता जो है यूपी बिहार के लोगों के लिए हर उस आदमी के लिए हर इंसान के लिए लेकि हमें जिसने बनाया है हमें इतने सारे जो प्यार करते हैं आज वो तकलीप में है, आप सुधर जाओ, नहीं तो हमारा बिगड़ना तो साइद कुछ ज़्यादा ही दिकत हो जाएगा, क्योंकि हम UPBR के लोग जब बिगड़ते हैं तो कहीं भी फते हासिल कर लेते हैं, लेकि हमें ये नहीं करना है कि अपने देश में हम एक दूसरे को का जा देते हैं, हम दसरत माजी के माजी के राज्ये के रहने वाले लोग हैं, हम पहाड तोड़कर रास्ता बना लेते हैं, तो आप तो इंसान हो, कितना टाइम लगता है, लेकि हमें ऐसा नहीं करना है, दसरत माजी जैसे बीर हमारी हम पैदा हुए हैं, ऐसे लोग पैदा तो मैं चाहता हूँ कि आप लोग सुधर जाओ, नहीं तो साहिद हमारा बिगर्णा बहुत ज़्यादा आपको भारी पड़ जाएगा कास्मीर में नहीं लड़ेंगे, कास्मीर में नहीं लड़ेंगे भाई, ये तो इनको उपे बिहार वालों ने पता नहीं इनके कौन सा घार उजाड दिया है, किसी गलती एक ने की है और ये सारे लोगों को दोसी बना कर और सारे लोगों को एक और है कि गुजरात छोड़ो जिस दिन हम छोड़ाएंगे न उस दिन कहीं नहीं रह पाएंगे आप प्लेज हम कह रहे हैं कि इप्पी विहर वालों पर इतना जुल्म मत धाई है आप सब रिक्वेस्ट कर रहे हैं क्योंकि अब तकलीफ हो रही है बहुत ज़्यादा तकलीफ हो रही है एक छोड़ी से जगड़ा होती है हाँ दस बीस लोगों को ठीक आपने टॉर्चर किया तो वो भी तो इंसान है न अगर हम एक होकर अगर जिस दिन गुजराद पर चले आए न तो कम पड़ जाओगे भाई मेरे बहुत कम हो आप हमारी अबादी 30 कड़ोर जनता है हमारी यूपी बिहार सिर्फ बिहार की भजपुरी बोलने वाले लोग भजपुरी बोलने वाले 30 कड़ोर है आज आए न तो गुजराद का पता तक नहीं चले गए यार लेकि प्लीज मैं चाहता हूँ कि अभी इंसान है और इंसान है तो इंसान का कदर करना सिखी आप इंसानियत बहुत बड़ी चीज होती है जो हमारे मन में होती है हम इंसान है और इंसान को मारते है ये कहां का इंसाफ है गल्ती किसी एक ने किया है न ऐसे बहुत सारे रेप हुए है तो क्या पूरी दुनिया को लोग दुनिया दोसी कर देता है उस पूरा राज दोसी हो जाता है गंगा के पानी की तरह इंसान होता है गल्ती कोई एक करता ह इसका मतलब है नहीं कि पूरी गंगा को दोसी कर दोगे तो हमारे यहां गंगा बहती है उस गंगा के मिट्टी के हैं हम लोग बनारस में डुबकी लगाते हैं उस देश के रहने वाले हैं नहीं तो साइद गुजरात के पास अगर पैसे है न तो हमारे बस इतने लाठी है न कि साइद उतने पैसे कम पढ़ेंगे भाई आपके तो बस रिक्वेस्ट कर रहा हूँ यह मैं चैलेंज नहीं कर रहा हूँ यह मैं रिक्वेस्ट कर रहा हूँ अगर challenge करूँगा तो क्या होगा साइद आपको अंदाजा नहीं है क्योंकि देखे दर्द तो दर्द होता है उनको जो मार रहे हो न वो दर्द मुझे भी होती है क्योंकि हम सब एक हैं इस देश में रहने वाली एक इनसान है आप नागरिक हैं और आप भी किसी देश में जाकर बिजनेस करते हो अगर हम खड़े हो जाए न तो साइद गुजरात के लोग कहीं और नहीं जाएंगे गुजरात भी प्यारा है आप सब प्यारे हो तो ऐसे दंगे मत करो गलती जीसे ने किया है उसको सजा देए